हलो फ्रेंड आज मैं आपको बताने जा रहे हूं कोरियंडर लेट्स यानी धनिया की पत्ति का अचारहा अपने छतपनी बहुत ख्या होगा हम लोग सबजीयों में बहुत धनिये पत्ती यूज़ करते हैं पर आज मैं आपको बताओंगी चत पता धनिय पत्ति का अचार, इसके लिए हमने ये हाप के जी दनिय की पत्ति लिया, इसे हमने अच्छे से धो के साफ कर लिया और इसे एक हम पेपर के उपर इसे सुखने डाल दिये और इसे धूप में नहीं रखना है, छाओं में ही सुखाना है, और वो भी एक बात और, इसका डंधल हमें बिल्कुल नहीं टोलना, डंधल के साथ ही हम इसे चोपर मसीन से काटेंगे, या बारिक चाकु से काट लेंगे तो यह हमने रख दिया, यह जब थोड़ा सुख जाएगा, तो हम इसे फिर पलट देंगे, दूसरे पेपर पर रख देंगे, पेपर जो है, इसके पूरे पानी को अच्छे से अपजर्ब कर लेगा, और इसके बाद हम बताएंगे, एक बार धनिया पती पूरी अच्छी त काट लेगे, और अगर हम चौपर मसीन आपके पास न हो, तो कोई बात नहीं, आप इसे बारीक बारीक करके चक्कू से काट लेजिए, और इसमें जो हमें सामागरी लगेगी वो इस प्रकार है, हमने हाप केजी धनिया की पती ली है, और उसके साथ हमें डालना है, हाप भलता है 500 ग्राम लासन की कलिया, उसे हम ने अच्य तरह से छीळ दिया, और उसे भी हम मसीन में काट लेगे। यह चार बहुत ही चतपति आर बहुत अच्छी होती है 500 ग्राम अध्रक लेना है और 1500 ग्राम ही हमें हरी मिर्च भी लेनी है और कई बार आप सोचते होंगे कि धनिये की पती का अचारा है तो यह खराब हो जाएगा यह बिल्कुल खराब नहीं होगा आप जब तक चाहें इसे रख सकते हैं हाँ इसे खुले में दूप में कभी नहीं रखेंगे नहीं तो इसका रंग जो कलर जो है वो काला पड़ जाता है वो देखने में अच्छा नहीं लगता और इसे हम बस इसी प्रकार हम सारी समागरी को सिर्टिटिक जो आप ँरी अर्फ्तिकरते के सथा हमें लेदा है थाई सो ग्राम अद्रक उसे छिलका हटा देना और बिल्कुल चॉप कर देना है ऑ्धाई inteligring लशन और धाई सो ग्राम यह हरीमित और इसे हम जद पड काट perfect का लेंगे अगर जोब आप छौपर서 नित तो भ तो इसी प्रकार हमने सारी समाग्रियों को अच्छे से काट लिया यह हमने सभी चीट को एक साथ काटके और मिक्स कर दिया अब मैं आपको बताऊंगी कि हमें इसमें मसाला क्या क्या डालना है सबसे पहले हम लेंगे टू टेबल स्पून शॉप तेबल स्पून में थी और वन टेबल स्पून धडिया और वन टेबल स्पून जीरा आसाब उजे इन समाकृех को हमें हलका रौस्त कर लेना है जलाना नहीं है बिलकुल हलका रौस्त कर लेना है ये धेखे हमारा मसाला रौस्त हो गया और आज हम इसे ठंडा होने रख देंगे उसके बार्ख तर्धरा पीस लेंगे बारिक नहीं करना है बिल्कुल दरदरा पीस लेना है तो यह हमने भनिय की पती लहसुन और अद्रक हडी मिर्च इसको चौप कर लिया इसे हमारी सामागरी से चौप्ट हो गए हमने इसे चौपड मसीन में चौप गया अगर आपके पास चौपड मसीन आही है तो इसे बारिक तो इसमें अब हम सामागरी डालेंगे, सबसे पहले हम इसमें डालेंगे हिंग, और हिंग डालने के बाद हम डालेंगे इसमें, देखिए, तू टेबल स्पून और ज्वाइन, इसमें डालेंगे, तू टेबल स्पून हल्दी पाउडर, और यह वह मसाला है, जिसे हमने आपको दिखाया था, रोस्त करके, इसमें हम डालेंगे, तू टेबल स्पून हल्दी पाउडर, करेंगे, तू टेबल स्पून आमचूर पाउडर, वैसे बहुत लोग इसमें निवू भी डालते हैं, पर निवू का टेस्ट उतना बढ़िया नहीं आता, तू टेबल स्पून आमचूर पाउडर, और पहले इसमें हम अब मिक्स करेंगे, सारी समागरी को हम पहले अच्छ पाउडर से मिक्स करतेंगे, और अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, ऐसे अचार में नमक हमेसे थोड़ा ज्यादा ही पड़ता है, सबजी ओ की अपिक्छा है, और इसमें हम डालेंगे, रेब चिली पाउडर बिल्कुल नहीं डालना है, क्योंकि इसमें हरी मिर्चोपडा वो अल्रेडी बहुत तिकी होगी, आपकी इक्षा हो तो आप इसमें थोड़ा कास्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए डाल सकते हैं, ताकि तेल में डालने के बाद जाने के बाद इसका कलर बहुत ही अच्छा है जाए, और इसमें हम डालेंगे एक छोटा बाल सर सरसो तेल किया सकता है तो हम थोड़ा और डाल देंगे, और इसमें हम अच्छी तरह मिलाएंगे, इसमें बहुत ज्यादा मसाले की आवसकता नहीं है, आपके भन्या में मसाले की एक अगंटिटी बिल्कुल सही है, अब मैं इसमें मिला के 1-1.5 घंटे ऐसे खुला रख छाओ में ही रखताऊंगी, उसके बाद 1-1.5 घंटे के बाद मैं इसमें जार में भरूंगी, और फिर जार को धूप में बंद करके और धूप में दो-3 दीन तक धूप में रख, अब इसे में लगबाग एक से तेड़ घंटे रेश्ट पर छोगती हूँ यह जू मसाले डालने के बाद बिल्कुल सुखा सुखा लग रहाता वो बिल्कुल यह गीला गीला से हो गया अब हम इसे जाल में डाल देंगे अब हुआ है अब एक से तेंगा खुआ है अब ऑया कि जब लगें लगें इसमें थोड़ी सी और तेल क्याव सकता है तो ज्यादा नहीं हम एक बाद हाप बाद तेल और डालतेंगे कि अज़ और अब हम इसे बंद करेंगे और अब हम इसे जार को बंद करके दो से तीन दिन कम से कम धूप में आपको हमारा यह रेसिपी पसंद आया हो तो लाइक करें कमेंट करें और बैल आइकल को भी प्रेस कर दें ताकि आगे समय जो भी रेसिपी बनाऊ वह आप तक पहुंच सकें धन्यवाद